हलो मैं हूरे खायाद और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई नट और वीजो को स्नैक्स के रूप में खाना सबसे अच्छा माना जाता है हल्दी फूड की बात करें तो मेवों का कोई जवाब नहीं है अगर आप सोचते हैं कि मेवे में फैट होता है तो आप बिलकुल सही है लेकिन ये फैट हमारे शरीर के लिए काफी फायदे मंद माना जाता है इसमें मौझूद कैलोरीज हमारे शरीर द्वारा उप्योग में लाई जाती है इसमें मौजूद natural sugar हमारे शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुचाती नट्स में iron, calcium, magnesium और potassium जैसे कई minerals पाए जाते हैं इसके अलावा इसमें vitamins, fiber और fat होते हैं जो की omega 3, fatty acid और unsaturated fat के रूप में पाए जाते हैं ये fats हमारे शरीर को तुरंत energy देते हैं इनमें मौजूद mineral और vitamin हमारे शरीर को अलग-अलग काम करने के लिए शक्ती देते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि मेवे हमारे शरीर के लिए कितने अच्छे हैं लेकिन जरुवत से ज़ादा खाने पर ये नुकसान भी पहुचा सकते हैं ऐसे मेवे जिनमें ढेर सारा mineral और vitamin पाया जाता है उन्हें आप सुबह खाये और wave मेवे जो पाचन में मदद करते हैं उन्हें आप रात में खाये तो आए आज हम जानते हैं कि कौन से मेवे को हमें किस समय खाना चाहिए सुबह की बात करें तो सुबह बादाम खाना काफी फायदे मन्द है दिन का समय हमारे लिए काफी बीजी होता है क्योंकि उस दोरान हमारे सिर पर काफी काम रहता है इस दोरान बहुत से लोग बादाम को नियमित रूप से खाना पसंद भी करते हैं इसमें विटामिन E और मैगनीज होता है जो इम्यून सिस्टम को काम करने में मदद करता है और शरीर को infection से बचाता है इससे हमारी body की condition अच्छी बनी रहती है इसलिए बादाम को हमेशा दिन के समय खाने की सलाह दी जाती है आपको इसे खाने से पहले रात में कुछ समय भीगो दिना चाहिए और फिर सुबह इसे छील कर खाना चाहिए एक्सपर्ट बताते हैं कि हमें रोज 5-6 बादाम भीगो कर खाने चाहिए काजू और पिस्ता जैसे nuts को शाम में खाना काफी अच्छा रहता है पिस्ता और काजू वसा में सम्रुद हैं जो आपको तुरन तनेवजी देते हैं ये मुह के बैक्टेरिया को भी नश्ट कर देते हैं और दाथ की सडन को रोक देते हैं इसमें मैगनीज होता है जो की रक्त चाप और मान स्पेश्यों की ठकान दूर करने में मदद करता है दूसरी तरफ पिस्ता हाट के लिए बेहद फायदेमंद होता है इन दोनों मेवो को शाम को ही खाना चाहिए क्योंकि इसमें मौजूद वसा आपके उर्जा को बढ़ावा देगी और आपकी सहन शक्ती को बढ़ाएगी जो के आपके दिन भर के हेक्टिक रूटीन के बाद बेहद जरूरी होगी अखरोट, मौनक्का और खजूर के फायदे चाहिए तो इन्हें रात में खाएं क्योंकि इन्में ओमेगा-3 फैटी एसिट पाया जाता है मौनक्के में डाइटरी फाइबर होता है ये तीनों मेवे पाचन क्रिया को ठीक रखने में मदद करते हैं बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता कि अखरोट कब खाना चाहिए शाम को या फिर सुबह लेकिन इसे खाने का सही समय होता है रात में ये मेवे आपको कब्ज से राहत दिलाते हैं इनमें विटामिन और मिन्रल्स होते हैं जिससे रात भर आपकी स्किन और बाडी की टिशू रिपेर होती है इसलिए इसे रात में खाना सबसे बहतर होगा दो मुनक्के के साथ एक खजूर और तीन से चार अखरोट को रात में खाने से आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिल सकता है तो आप तो आप जान ही गए होंगे कि कौन से मेवे को किस समय खाना चाहिए ताकि इससे हमें दुगना फाइदा मिल सके आई होप आपको ये इनफर्मेशन पसंद आई होगी ऐसी ही इनफर्मेशन के लिए देखते रहे बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सबस्क्राइब जरूर करिए